Hello guys, welcome to D.K. Maths education. तो इस वीडियो में मैं एक नया चैप्टर चालू करने वाला हूँ जिसका नाम है fraction. तो इस वीडियो में मैं fraction चैप्टर का exercise 7.1 ऑल question के साथ कंप्लीट करवाने वाला हूँ, तो वीडियो पूरा देखना। तो fraction क्या होता है, सबसे पहला डाउट यही होगा, चैप्टर का मीनिंग क्या है। तो fraction एक तरीका है, ये एक मेथड बोल सकते हैं जिससे हम लोग नंबर को रिप्रेजेंट करते हैं। तो हम लोग fraction को कैसे लिखते हैं, तो जैसे यहाँ पे मैंने एक केक बनाया, तो इस केक का मैंने आठ पीस कर लिया, आप लोग को दिख रहा होगा। यहाँ पे नीचे हाफ केक का मैंने चार पीस किया, ऊपर हाफ केक का चार पीस किया। और इस केक में मैंने दो पीस अगर खा लिया तो मैं इसे कैसे लिखूंगा, टू बाय एट। जो मैंने खाया मैं उसको ऊपर लिखूंगा और उस केक के मैंने जितने पार्ट किए थे उसको नीचे लिखूंगा। जैसे ही यहाँ पे मैंने कैडबरी बनाया समझ लो, उसके मैंने चार पीस कर लिए और उस चार पीस में मैंने एक पीस खा लिया, तो मैं उसको लिखूंगा वन बाय फोर, मतलब मैंने उस चार पार्ट में एक पार्ट खा लिया। और इसको मैं प्रोनाउंस कैसे करूँगा, वन फोर्थ खा लिया, टू एट्थ खा लिया, थ्री फोर्थ खा लिया, ऐसे मैं इसको प्रोनाउंस करूँगा। और अगर हम लोग fraction को में जो ऊपर और नीचे लिखते हैं उसको बोलते क्या है, जो हम लोग ऊपर लिखते हैं इसको हम लोग बोलते हैं न्यूमरेटर, और जो नीचे लिखते हैं उसको बोलते हैं हम लोग डिनोमिनेटर। तो इस fraction में टू है न्यूमरेटर और एट है डिनोमिनेटर, इस वाले fraction में वन है न्यूमरेटर और फोर है डिनोमिनेटर। तो आप लोग को fraction मतलब समझ में आ गया रहेगा। यहाँ पे एक बार लिखा हुआ आप लोग को दिख रहा होगा, मैं एक बार पढ़ के समझा देता हूँ। A fraction is a number representing part of a whole. The num- whole may be a single object or a group of objects. For example, two by eight and one by four. It obtained when we divide to eight equal parts and take two parts. We need it has two eighths here, two is numerator and eight is denominator. तो यहाँ पे मैंने इसे एक बार रीड कर लिया है, मैंने यही जो चीज़ यहाँ पे लिखी है वही मैंने एक बार हिंदी में आप लोग को समझा है। तो बढ़ते हैं हम लोग के फर्स्ट question की तरफ। तो फर्स्ट question है कि write the fraction representing the shaded portion. तो यहाँ पे हम लोग को fraction लिखना है। यहाँ पे हम लोग को जो जो शेडेड रीजन दिए गए हैं, जो भी यहाँ पे ड्राइंग दिए गए हैं, उससे रिलेटेड हम लोग को fraction लिखना है शेडेड पोर्शन के हिसाब से। तो ड्राइंग पे मत जज करना। तो फर्स्ट पार्ट है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एक कोई तो भी ट्रायंगल बनाया गया है, उसमें इन लोगों ने चार पार्ट किए, एक ऊपर तीन और नीचे एक है, और उस चार पार्ट में इन लोगों ने दो पार्ट को शेड कर दिया है। तो उन लोग ने चार पार्ट में दो पार्ट शेड किया है, तो मतलब इसका fraction होगा टू फोर्थ, मतलब टू बाय फोर। चार पार्ट में दो पार्ट शेड किया, मतलब ऊपर दो नीचे चार।
तो इसका fraction है टू बाय फोर। और सेकंड पार्ट में इन लोग ने टोटल नाइन पार्ट्स किए, ऊपर तीन, बीच में तीन, लास्ट में तीन, तो टोटल यहाँ पे हुए नौ पार्ट्स। और इसमें से इन लोग ने बीच वाला जो पार्ट है वो खुला छोड़ा है, मतलब एक ही पार्ट सिर्फ शेड नहीं किया, बाकी सारे आठ पार्ट जो है नाइन में एक नहीं किया तो आठ बचा, आठ पार्ट पूरे शेड किए, तो इसका fraction होगा एट बाय नाइन। तो थर्ड पार्ट में इन लोग ने शायद से आठ बॉल बनाए गए हैं, तो आठ बॉल में इन लोग ने ऊपर चार नीचे चार, दो बार चार चार बॉल बनाए तो आठ हो गए। और ऊपर इन लोग ने तीन बॉल को शेड किया, नीचे एक बॉल, टोटल चार बॉल को शेड किया, तो इसका fraction होगा फोर बाय एट। और इधर फोर्थ वाले में इन लोग ने एक बॉल में चार पार्ट किया है और उसमें एक पार्ट शेड किया, तो इसका fraction होगा वन बाय फोर, एक पार्ट शेड किया ऊपर वन और नीचे चार पार्ट का चार। और फिफ्थ वाले पार्ट में इन लोग ने टोटल एक दो तीन चार पाँच छः सात, इधर कोई तो फिगर बना इसका नाम तो नहीं पता मुझे, इसमें सात पार्ट है टोटल, और सात इक्वल पार्ट्स में इन लोगों ने तीन पार्ट शेड किया, तो मतलब नीचे सात ऊपर तीन, मतलब थ्री फोर्थ शेड किया है, three by seven, sorry three by four बोल दिया था मैंने, थ्री फोर्थ बोल दिया, थ्री बाय सेवन शेड किया इन लोगों ने, मतलब सेवन में थ्री शेड किया है। और सिक्स्थ में इन लोग ने कुछ तो भी इधर स्टार स्टार बनाया, मैंने थोड़ा अलग ड्राइंग बनाया पर समझ जाना एक स्टार जैसा है। तो ये यहाँ पे टोटल ऊपर तीन, ऊपर चार, बीच में चार, नीचे भी चार, टोटल तीन बार चार चार बनाए तो बारह बार इन लोग ने स्टार बनाया। उसमें से इन लोग ने तीन छोड़ के बाकी सारे में इन लोग ने शेड कर दिया, तो इसका जो fraction होगा वो होगा थ्री बाय ट्वेल्व, पूरे ट्वेल्व में थ्री बार इन लोग ने छोड़ा, बाकी सारा शेड किया। और इधर मैंने इधर सेवेंथ बनाया, इधर बनाना चाहिए था, मैंने इधर बनाया, तो सेवेंथ में इन लोग ने पेंसिल बनाया था, मैंने कुछ तो बनाया आलू जैसा, तो इसको आप लोग पेंसिल समझ जाना। इधर टोटल टेन पेंसिल्स है, इन टेन पेंसिल्स में इन लोगों ने एक भी शेड नहीं किया है, तो अब इसका fraction होगा ज़ीरो, टेन बाई टेन अगर काट देंगे तो ज़ीरो होता है, पर हम लोग को fraction बोला गया तो मैंने टेन बाई टेन लिखा है। तो एट्थ वाले में हम लोग को टोटल एक ट्रायंगल में नाइन पार्ट्स की दिया गया, उसमें से इन लोग ने चार पार्ट को नहीं शेड किया, बाकी सारे पार्ट्स को शेड किया है, तो इसका fraction होगा फोर बाय नाइन, मतलब चार पार्ट को शेड किया, ऊपर चार और नीचे नाइन। और फिर नाइन्थ वाले डायग्राम में इन लोग ने कुछ तो बनाया, इस फिगर में इन लोग ने टोटल आठ पार्ट किया, उसमें से चार पार्ट को शेड किया, तो fraction होगा फोर बाय एट, फोर को शेड किया आठ पार्ट में। और लास्ट वाले पार्ट में इन लोग ने एक तितली बनाई, उसको आधा कर दिया और मतलब दो पार्ट में तितली को कर दिया और एक पार्ट में इन लोग ने शेड कर दिया, तो इसका होगा टू पार्ट्स में एक पार्ट, मतलब वन बाय टू। तो इसको हम लोग हाफ बोलेंगे। तो यहाँ पे सारे पार्ट्स ख़त्म हो गए तो इस ड्राइंग के लिए एक लाख तो बनता है। तो बढ़ते हैं सेकंड question की तरफ। तो हम लोग का सेकंड question है कि the colour the part according to fraction given. तो यहाँ पे हम लोग को कलर करना है इस ड्राइंग्स में fraction जो इन लोग ने दिया उसके अकॉर्डिंग में। तो यहाँ पे फर्स्ट डायग्राम में इन लोग ने वन बाय सिक्स fraction दिया, तो मतलब छः पार्ट्स इसमें होंगे और उसमें से हम लोग को एक पार्ट को कलर करना है। तो यहाँ पे मैं कोई भी एक पार्ट को इस छः में से कोई एक पार्ट को हम लोग को कलर करना है, तो यहाँ पे हो चुका है, कलर कर दिया मैंने। तो सेकंड question में हम लोग को बोला गया है टू बाय फोर, मतलब यहाँ पे फोर पार्ट से हम लोग को दो पार्ट को कलर करना है। तो कोई भी दो पार्ट को आप लोग को कलर कर देना है। तो यहाँ पे मैं कोई भी दो पार्ट को लेके फटाफट कलर कर दूंगा। ये बहुत इजी question है। यहाँ पे टोटल थ्री पार्ट्स है, इसमें से एक पार्ट को करना है, तो मैं कोई भी एक पार्ट को कलर कर दूंगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट पार्ट की तरफ। तो फोर्थ पार्ट में हम लोग को बोला गया थ्री बाय फोर, मतलब चार पार्ट में तीन पार्ट को कलर करना है। तो यहाँ पे मैं कोई भी तीन पार्ट को कलर कर दूंगा। तो यहाँ पे एक पार्ट रिमेनिंग बच गए। तो फिफ्थ पार्ट में हम लोग को नाइन पार्ट्स दिए गए और नाइन पार्ट्स में हम लोग को फोर पार्ट को कलर करना है। तो यहाँ पे आप लोग कोई भी चार पार्ट को कलर कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये question ख़त्म हो चुका है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। तो यह थर्ड question है कि identify the error if any. तो यहाँ पे हम लोग को कुछ डायग्राम्स दिए, उसके अकॉर्डिंग fraction दिए, अकॉर्डिंग तो नहीं है, और हम लोग को उसमें एरर बताना है। तो यहाँ पे फर्स्ट डायग्राम में एक ट्रायंगल बनाया है और उसको कैसे भी काट दिया है और उसको हाफ fraction बोला है। तो यहाँ पे इन लोग ने जिस तरह से इस fraction को शेड किया है, यहाँ आप लोग को देख के समझ में आ रहा होगा ये हाफ नहीं है, ये वाला पार्ट थोड़ा छोटा है, ये वाला बड़ा है। आप लोग अगर ऐसे भी नहीं समझ में आ रहा, अगर समझो ये एक केक है ट्रायंगल और मैं इसे ऐसे काट लूँ और बोलूँ यहाँ पे ये हाफ केक हो गया, ये हाफ है, ये हाफ है, मैं ये वाला हिस्सा खा लेता हूँ, आप लोग ये हिस्सा खा लो, तो आप लोग मानोगे नहीं ये हाफ थोड़ी है, ये वाला पार्ट ज़्यादा है, ऐसा आप बोलोगे। तो ये हाफ नहीं है, कोई और fraction है। और इस fraction में भी यहाँ पे ये छोटे छोटे दो बॉक्स बना दिए, ये बड़े बड़े बना दिए, काटा कैसे भी है इसको, ये थोड़ी वन फोर्थ हो सकता है। और इस सर्कल में भी कैसे भी काट के ये तीन पार्ट छोटे बढ़ा के ये बड़ा पार्ट काट दिया है, इसको वन फोर्थ थ्री फोर्थ बोल दिया है, ये थोड़ी थ्री फोर्थ है, ये थोड़ी वन फोर्थ है, ये थोड़ी one two one by two है। ये सब जो फ्रैक्शंस है वो रिप्रेजेंट शेडेड जो इन लोग ने किया है ये रिप्रेजेंट नहीं करते fraction को, इन लोग ने बराबर इसे नहीं शेड किया है। इसे बराबर मतलब बीच से कट के ऐसा अगर ऐसा बीच से अगर कटेगा तो हम लोग इसे fraction बराबर बोल सकते हैं, पर ये इन लोग ने गलत शेड करके हम लोग को एरर निकालने बोला। तो यही एरर है कि shaded portion do not represent given fraction, मतलब ये जो शेडेड पोर्शन है ये रिप्रेजेंट नहीं करते ये जो इन लोग ने fraction लिखा है।
इसके लिए हम लोग को कभी भी इक्वल पार्ट्स में काट के fraction लिखना चाहिए। तो यही एरर है इसमें कि जो इन लोग ने शेड किया है वो रिप्रेजेंट नहीं करते fraction. तो बढ़ते नेक्स्ट question की तरफ। तो फोर्थ question है कि what fraction of a day is eight hour. तो इसमें बोला जा रहा है कि एक दिन में आठ आवर अगर निकाल दो आप लोग, मतलब ट्वेंटी फोर आवर्स में आठ आवर निकाल दो तो उसका fraction क्या होगा। तो वन डे होता है ट्वेंटी फोर आवर्स, तो इन लोग ने बोला है कि उसमें से अगर आठ आवर अगर हम लोग स्पेंड कर ले या निकाल दे तो उसका fraction क्या होगा। तो ट्वेंटी फोर जो होगा टोटल तो वो डिनोमिनेटर में लिखा जाएगा, और एट जो है वो हम लोग को दिया गया कि एट आवर स्पेंड किया है या कुछ भी, तो उसको हम लोग न्यूमरेटर में लिख देंगे, मतलब ऊपर लिख देंगे। तो इसका fraction जो होगा वो होगा एट बाई ट्वेंटी फोर। तो बढ़ते फिफ्थ question की तरफ। तो फिफ्थ question के what fraction of an hour is forty minutes. तो एक आवर में फोर्टी मिनट्स का fraction क्या है, तो एक आवर होता है सिक्सटी मिनट्स, और इसमें हम लोग को फोर्टी मिनट्स का fraction बोला जा रहा है, तो टोटल हुआ सिक्सटी मिनट्स। तो सिक्सटी मिनट में फोर्टी मिनट का fraction होगा फोर्टी बाई सिक्सटी। फोर्टी हम लोग न्यूमरेटर में लिखेंगे क्योंकि वो दिया गया हम लोग को कि फोर्टी मिनट्स हम एक आवर में फोर्टी मिनट्स हम लोग को fraction बोलना है, तो सिक्सटी होगा हम लोग का टोटल मिनट्स। तो हम लोग नीचे सिक्सटी लिखेंगे डिनोमिनेटर में और ऊपर न्यूमरेटर में फोर्टी लिखेंगे। fraction हो जाएगा फोर्टी बाई सिक्सटी या four by six, zero zero cut जाएंगे क्योंकि। तो बढ़ते सिक्स्थ question की तरफ। तो सिक्स्थ question है कि Arya, Abhimanyu and Vivek shared lunch. Arya brings two sandwiches, one made of vegetable and of and another of jam. The other two boys forget to bring lunch. Arya agreed to share his sandwich so that each person will have an equal share of each sandwich. How, A. How can Arya divide his sandwiches so that each person has an equal share? तो इस question का एकदम सिंपल मीनिंग मैं बता देता हूँ कि आर्या, अभिमन्यु एंड विवेक, ये तीन लोग ने अपना लंच जो है वो शेयर किया। आर्या ने दो सैंडविच लाया था, एक जो था वो वेजिटेबल से बना था और एक में जैम था। तो उनमें से दो लोगों ने अपना लंच नहीं लाया। आर्या ने उन लोग को रिक्वेस्ट किया, रिक्वेस्ट तो नहीं मतलब एग्री बोल किया कि तुम लोग मेरे सैंडविचेस में थोड़ा थोड़ा खा लो। तो वो लोग ऐसा क्या करेंगे कि उन तीनों लोग को बराबर बराबर सैंडविच मिलेगा। तो इसका फर्स्ट question यही है कि आर्या कैसे सैंडविचेस को डिवाइड करेगा कि उन तीनों लोग को, आर्या, अभिमन्यु, विवेक को कि इक्वल इक्वल सैंडविच का हिस्सा मिलेगा दोनों सैंडविचेस का। तो ये बहुत सिंपल question है कि वो जो भी सैंडविच रहेगा, जैसे सैंडविच स्क्वायर रहता तो मैं एक स्क्वायर बना देता हूँ यहाँ पे। तो ये सैंडविच में यहाँ पे टोटल दो सैंडविच है उनके पास, तो यहाँ पे मैं भी दो स्क्वायर बना लेता हूँ। तो वो लोग को दोनों सैंडविच को ऐसा दो दो पार्ट में, तीन तीन पार्ट में उन लोगों को काट देना चाहिए। फिर हर एक जन एक एक पार्ट खाएगा, हर एक पार्ट जो है वो इक्वल साइज़ का रहेगा और तीनों का इक्वल पेट भर जाएगा। तो उन लोग को मतलब एक एक सैंडविच को तीन तीन पार्ट में करके उन लोग को सैंडविचेस खाना है, जिससे तीनों लोग को बराबर बराबर सैंडविच मिलेगा। तो बढ़ते इसके बी पार्ट की तरफ।
तो इसका बी पार्ट है कि what part of a sandwich will each boy receive. तो ये भी बहुत सिंपल question है, ये question ही बहुत सिंपल है इस एक्सरसाइज का। तो एक बंदा तीन पार्ट कर रहा है तो उसमें से वो एक पार्ट खाएगा, तो इसका fraction जो होगा, यह इसमें पूछा जा रहा है कि एक बच्चा कितना पार्ट खाएगा सैंडविच का, मतलब उस fraction को बताना हमें। तो वो वन थर्ड खाएगा, मतलब तीन पार्ट में वो एक बंदा एक पार्ट खाएगा, तो इसका जो fraction है वो है वन बाई थ्री। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। तो सेवेंथ question की Kanchan dyes dresses, she had to dye thirty dresses, she has so far finish twenty dresses, what fraction of dresses has she finish. तो कांचन तो जो थी वो ड्रेसेस को डाई करती थी, तो उसको टोटल अभी तक थर्टी ड्रेसेस डाई करने थे और उसने अभी तक ट्वेंटी ड्रेसेस को डाई कर दिए थे। तो क्या fraction है जो उसने अभी तक कितने फिनिश किया, उसका fraction हमें बताना है। तो उसने टोटल उसको जो ड्रेसेस डाई करने हैं वो है थर्टी इन नंबर, और उसको उसने अभी तक ट्वेंटी ड्रेसेस को डाई कर दिया है। तो टोटल हम लोग नीचे लिखेंगे और जो जिसने अभी अभी तक उसने जितना किया उसको ऊपर लिखेंगे। तो हम लोग का fraction जो हो जाएगा वो होगा ट्वेंटी बाय थर्टी। उसने मतलब थर्टी ड्रेसेस में ट्वेंटी ड्रेसेस को डाई कर दिया। तो इसका अगर छोटे फॉर्म में आंसर चाहिए तो ज़ीरो ज़ीरो कट करके हम लोग टू बाय थ्री भी लिख सकते हैं। तो बढ़ते हैं एट्थ question की तरफ। तो एट्थ question है कि write the natural number from two to twelve, what fraction of them are prime numbers. तो एट्थ question का मतलब है कि राइट द नेचुरल नंबर्स, मतलब हम लोग को नेचुरल नंबर लिखना है टू से लेके ट्वेल्व तक। फिर उसके बाद हम लोग को टू से ट्वेल्व के बीच के प्राइम नंबर्स लिखना है, और वो जो हमने प्राइम नंबर्स लिखे इस नेचुरल नंबर्स के बीच में से उसका हम लोग को fraction लिखना है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने टू से लेके ट्वेल्व तक नेचुरल नंबर लिख दिए और हम मैंने इसको टोटल काउंट किया और वो था इलेवन इन नंबर्स। तो हम लोग को टोटल ग्यारह नेचुरल नंबर हमने यहाँ पे लिख दिए। उसके बाद प्राइम नंबर, प्राइम नंबर तो निकालना आता है आप लोग को, वो नंबर्स जो वन से डिवाइड होते हैं और कुछ से डिवाइड होते हैं। तो यहाँ पे टू थ्री फाइव सेवन और इलेवन, यही पाँच नंबर है जो प्राइम नंबर है, मतलब खुद से डिवाइड होते हैं और वन से डिवाइड होते हैं। तो यहाँ पे हम लोग ने पाँच प्राइम नंबर निकाले थे, तो टोटल प्राइम नंबर हुए पाँच। तो यहाँ पे मैंने पाँच लिख दिया। फिर हम लोग को पता चल गया कि natural number total eleven eleven है और प्राइम नंबर टोटल पाँच है, तो fraction होगा फाइव बाई इलेवन। उन लोग ने बोला था नेचुरल नंबर्स के अंदर जो प्राइम नंबर है उसका fraction निकालना है, तो इलेवन में पाँच प्राइम नंबर है, तो हम लोग का fraction होगा फाइव बाई इलेवन, मतलब ग्यारह नेचुरल नंबर में हम लोग को पाँच प्राइम नंबर मिल गए, तो fraction है फाइव बाई इलेवन। बढ़ते नाइन्थ question की तरफ।
तो हम लोग का जो नाइन्थ question है वो है write the natural numbers from one zero two to one one three what fraction of them are prime numbers. तो इस बार हम लोग को 102 से लेकर 113 तक नेचुरल नंबर लिखने हैं, फिर उसमें के बीच के प्राइम नंबर्स लिखना, फिर उसका fraction बताना है। सेम ही question है, बस नंबर चेंज है। तो यहाँ पे मैंने 102 से लेके 113 तक सारे नेचुरल नंबर लिख दिए। उसके बाद गिने तो वो थे 12, तो उसमें से जो प्राइम नंबर थे वो थे 103, 107, 109, 113, ये तीन उसमें से सॉरी चार ये थे वो प्राइम नंबर थे, टोटल प्राइम नंबर। फिर fraction होगा फोर बाई ट्वेल्व ऑब्वियसली, इसको हम लोग वन बाई थ्री भी लिख सकते हैं क्योंकि फोर और ट्वेल्व कट जाते हैं। कैसे लिखा फोर बाई ट्वेल्व, तो यहाँ पे टोटल जो नेचुरल नंबर थे वो ट्वेल्व और ये जो टोटल प्राइम नंबर थे फोर, तो हम लोग को प्राइम नंबर नेचुरल नंबर के हिसाब से लिखना था fraction. तो नीचे लिखा हमने नेचुरल नंबर ट्वेल्व और ऊपर लिखा प्राइम नंबर फोर, तो हो गया fraction फोर बाई ट्वेल्व। मतलब यहाँ पे जो प्राइम नंबर की काउंटिंग है वह वो ट्वेल्व नेचुरल नंबर में फोर ट्वेल्थ है, मतलब ट्वेल्व में चार प्राइम नंबर है। तो बढ़ते हैं टेंथ question की तरफ। तो टेंथ question की what fraction of these circles have x in them. तो हम लोग को बोला गया कि fraction बताना है, इसमें से जो आठ सर्कल दिए उसमें से चार सर्कल में एक्स मार्क है, तो इसका fraction क्या होगा। तो मतलब ये आठ सर्कल बना, उसमें से जितने भी सर्कल में एक्स है उसके ओवर में हम लोग को fraction बताना है। तो यहाँ पे हम लोग के जो टोटल सर्कल्स है वो है एट, ऊपर चार नीचे चार, और नीचे जो चार है उसमें पूरा एक्स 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 है। तो सर्कल विच है एक्स इन देम वो होंगे चार और टोटल सर्कल एट। तो हम लोग के टोटल सर्कल को हम लोग नीचे लिखेंगे और जो चार में एक्स बना है उसे ऊपर लिखेंगे। तो हम लोग का जो fraction होगा वो होगा फोर एट, मतलब हम लोग का जो एक्स वाला जो fraction है वो आठ में चार है, मतलब आठ सर्कल्स में चार में एक्स है, तो हम लोग का fraction होगा four eight, four eight x यहाँ पे बनाया गया है। तो बढ़ते हैं हम लोग के लास्ट question की तरफ। तो इलेवेंथ question है कि Christian received a CD player for her birthday. She bought three CDs and received five other as gifts. What fraction of her total CDs did she buy and what fraction did she received as gifts? तो इस question में हम लोग को बोला जा रहा है कि क्रिश्चियन जो एक लड़की उस उसने बहुत सारे सीडी प्लेयर जो है वो, वो रिसीव किए अपने बर्थडे में। तीन सीडी प्लेयर जो थे उसको उनने उसने ख़रीदा, मतलब बॉट किया, और पांच जो थे उसको वो गिफ्ट में मिल जाए गए। तो इसमें पूछा जा रहा है कि question में कि जो उसने टोटल जो उसके पास सीडी प्लेयर हो गए उसमें से जो उसने बॉट किया मतलब ख़रीदा उसका fraction क्या है, और जो जो उसको गिफ्ट में मिला उसका fraction क्या है।
तो यहाँ पे हम लोग को सबसे पहले मैंने लिख दिया नंबर ऑफ़ सीडी बॉट जो मतलब उसने खरीदा। टोटल तीन सीडी प्लेयर खरीदा था तो मैंने तीन लिख दिया। और नंबर ऑफ़ सीडी रिसीव जो उसने रिसीव किया होता पाँच, जो उसको गिफ्ट मिला तो मैं यहाँ पे मैंने पाँच लिख दिया। टोटल सीडी तो उसने के total CD three plus five हो गए एट जो ये हम लोग का डिनोमिनेटर होने वाला है। मतलब आठ में जो उसने ख़रीदा और जो उसको मिला, उसका हमें fraction लिखना है। तो जो जो उसने बॉट किया बॉट का लिख देता हूँ। डिनोमिनेटर में एट आएगा क्योंकि वो टोटल है। तो उसने जो बॉट किया होता थ्री तो fraction होगा थ्री बाई एट ऑब्वियसली क्योंकि उसने आठ उसके टोटल सी डी प्लेयर्स में से तीन उसको मिले तो उसने थ्री एट खरीदा मतलब थ्री बाई एट उसने खरीदा बॉट किया मतलब बॉट का जो fraction होगा वो आठ सी डी प्लेयर्स में उसने तीन खरीदा, ये होगा उसका बॉट का fraction मतलब जो खरीदा। और जो उसको रिसीव में मिला बर्थडे गिफ्ट में, जो उसने रिसीव्ड किया, वो होगा फाइव बाई एट बचा हुआ फाइव बाई एट मतलब उसने पाँच जो उसको मिला, उसका जो fraction होगा वो होगा फाइव बाई एट क्योंकि टोटल जो उसका सी डी प्लेयर है वो एट है और उसने उसको टोटल पाँच मिले तो हम लोग का fraction होगा फाइव बाई एट मतलब आठ में से पाँच सी डी प्लेयर मिल गए। तो यहाँ पे हम लोग के सारे क्वेश्चंस ख़त्म हो चुके हैं। तो यहाँ पे इस एक्सरसाइज का दी एंड हो चुका है। तो अगर आप लोग को मेरे वीडियो से कुछ नॉलेज मिला तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्त लोग के साथ इस वीडियो को शेयर करें और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दे और अगर आप लोग को इस वीडियो से रिलेटेड कुछ डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखें और अभी तक आपने अगर बेल आइकन को प्रेस नहीं किया तो कर दीजिए, जिससे आप लोग को मेरे वीडियोस के लेटेस्ट अपडेट मिलते रहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।